नमस्कार किसान भाइयों, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे और आपका कल्चर बड़े अच्छे ढंग से चल रहा होगा। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये जो पाँच एकड़ वाला तालाब था, उसमें जो हम लोग fingar saize का बच्चा जब फरवरी के लास्ट वीक में हम लोगों ने डाला था, तो आज इसमें जाल लगवा करके आपके सामने जो है लाइव दिखाएंगे कि वो बच्चे आज लगभग चार महीने बाद वो कितने बड़े हो चुके हैं। ये जो है एक एकड़ का तालाब है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इसमें हम लोगों ने Imc के जो है पाँच हज़ार बच्चे स्टॉक किए थे जो fingar saize का था, और इसी में जो है पंद्रह सौ बच्चे जो है पिछले साल का जो बच गया था, जो पंगासियस जिसको बोलते हैं, वो भी बच्चा इसी में है। तो आज उसी के साथ साथ जो है उसको आज निकाल करके बाहर जो है भेज देंगे, उसको सेल आउट कर देंगे जो भी साइज़ हुआ होगा। और बाकी Imc बच्चों में जो है क्या ग्रोथ हुई है उसका भी आज जायज़ा लिया जाएगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए और हम आपको स्क्रीन पे लाइव जो है दिखाने वाले हैं। और इसमें जो है बायो फीड भी हम लोगों ने दिया है बच्चों को, जो पिछली वीडियो में हमने बना के आप लोगों को दिखाया भी था, वो भी चल रहा था और वैग फीडिंग भी इसकी चल रही थी। दोनों का आज जो है आप स्क्रीन पे देखेंगे कि क्या जो है ग्रोथ रेट आया हुआ है। और इसी के साथ जो है पंगासियस को आज निकाल के इसको सेल आउट कर देंगे। ज़्यादा बच्चे हैं नहीं तो उसी के साथ ही देख भी लेंगे और जो है निकाल भी देंगे उसको। इसमें हम लोगों ने जो है रोहू, कतला, ग्रास और कुछ बच्चे कॉमन कार्प के डाले हुए थे। देखिए बच्चों का कैसे जो है उछल कूद हो रहा है और थोड़ा सा Imc बच्चे जो है ज़्यादा ही उछल कूद मचाते हैं, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। और इसी के साथ जो है जितने भी बड़े बच्चे होंगे Imc के, उसको फ़िल्टर करके जो है दूसरे तालाब में लेकर जो है फिर मतलब शिफ्ट कर देंगे, ताकि जो छोटे बच्चे रहेंगे वो अपना इसी में रहेंगे। बाकी जितने भी बड़े बच्चे हैं उनका साइज़ वेरिएशन जो है, जो बड़े तालाबों में है वो एक साथ हो जाए। जहाँ पे छोटे बच्चे हैं छोटे में रहें और जहाँ पे बड़े बच्चे हो गए हैं वो बड़े में शिफ्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी भाई लोग वीडियो देख रहे हो, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं ऐसे ही वीडियो बना के आप सभी के सामने जो है दिखाता रहूं। दोस्तों आगे चल के इस चैनल पे जो है ढेर सारी वीडियो आने वाली हैं, farming से ही रिलेटेड रहेंगी। Fish farming हो गया, चाहे मुर्गी फार्म हो गया, गोट farming हो गया, चाहे खेती किसानी हो गया, क्योंकि वीडियो रेगुलर बनाना ही ज़्यादा अच्छा लगता है और आप लोगों से जो है हमेशा हम कनेक्ट में रहेंगे।
तो ये महाजाल है, इसमें थोड़े थोड़े बच्चे को जो है निकाला जाता है और एक ही साथ अगर पूरा बच्चा उठा देंगे जाल से तो जो है ये लोग बहुत उछल कूद करते हैं। अब इसमें से जो है जितनी भी इसमें पंगासियस है सबको जो है बगल में देख रहे होंगे, जो हापा है उसमें निकाल लेंगे। और कुछ बच्चे जो है रूपचंदा के भी थे इसमें, ज़्यादा नहीं थे, आठ दस बच्चे थे। ये देखिए, ये सब जो है पंगासियस के जितने बच्चे हैं सबको निकाल करके इसको सेल आउट कर देंगे, क्योंकि मार्केट में अभी इस टाइम पे रेट थोड़ा इसका अच्छा मिल रहा है। और दोस्तों आप Imc के बच्चों को जो है साइज़ देख पा रहे होंगे, जिस साइज़ में ये हो चुकी हैं। अभी इसको निकालने के बाद जो छटैया कहते हैं वो सब करने के बाद जो है Imc के बच्चों को भी बगल में ही जो पैर लगा के हापा दिया गया है उसमें शिफ्ट करके उसको दूसरे तालाब में रखा जाएगा। और जो है कई लोग जो है ट्रेनिंग के लिए जो है फ़ोन करते हैं, मैं उनके लिए जो है एक ट्रेनिंग का ही वीडियो एक बनाऊंगा कि किस तरह से जो है ट्रेनिंग आप लोग पा सकते हैं। देखिए कितना जो है उछल कूद कर रहे हैं। ये Imc machli होती है, इसका जो है कूदना जो है उछलना जो है ज़्यादा ही होता है, थोड़ा सा वर्क जो है ज़्यादा रहता है, तो इसी वजह से जो है वीडियो नहीं जा पाती बीच बीच में। फ़िलहाल जब भी हमको मौका मिलता है तो हम वीडियो ज़रूर शूट करके आप लोगों को दिखाने की कोशिश करते हैं। आप देख पा रहे होंगे जो भी Imc के बच्चे थे उनकी क्या ग्रोथ हुई है। ये चार महीने का बच्चा है जो fingar saize का था। fingar saize मतलब तीन इंची का बच्चा था, वो इस रूप में बदला गया है चार महीने के अंदर में। ये जो है लास्ट फरवरी में हम लोगों ने तालाब में डाला था, लगभग बीस बाईस फरवरी था उस टाइम पे, इतना याद नहीं है, लेकिन पीछे वीडियो हमने बना के चैनल पे डाल रखी है, आप चाहे तो देख सकते हो। जब इसको हम लोगों ने fingar saize का था जब इसको इसमें तालाब में डाल रहे थे। और ये देखिए सारे बच्चों की जो है काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। थोड़ा सा इसमें बायो फीड भी हम लोग दिए थे, जो वीडियो में हमने बनाया है कि बायो फीड कैसे बनता है, और बैक फीडिंग भी कराए हैं। और इसको जो बैक फीडिंग हम लोग करा रहे थे उसमें जो है सरसों की खल्ली, राइस ब्रैन और मक्के का दर्रा, ये तीनों मिला करके मिक्स करके इनको जो है बोरे में भर करके, जो जूट का बोरा आता है उसको चार जगह जो है पोल के ज़रिए जो है इसको पानी में ही टांग दिया जाता था और उसमें नीचे से छेद कर दिया जाता था। तो उससे क्या होता था, जो भी मछली जितना भी उसको खाना चाहती थी जाती थी, वहाँ पे खा के जो है वापस आती थी, घूमती थी, फिर वहाँ पे जाके खा के फिर वापस चली आती थी। जब तक आप सही से प्रॉपर ढंग से फीडिंग नहीं कराएंगे तो मछलियों में ग्रोथ कैसे आएगी।
और जो आप बंधे पे ड्रम देख रहे हैं, ये सब ये जो है ड्रम पूरे जो है बायो फ़ीड के लिए लगे हैं। हर एक तालाब में एक एक ड्रम जो है इसको बायो फ़ीड के लिए जो है रेडी किया जाता है। तो ये देखिए जो Imc की मछलियाँ हैं, जो भी बड़े साइज़ का बच्चा है उसको बगल ये कर दिया जा रहा है। इसको दूसरे जो है तालाब में इसको अब शिफ्ट कर दिया जाएगा, जो इस साइज़ की मछलियाँ उसमें हैं। और जो हम लोग Imc के लिए फीडिंग कराते हैं, जो बैग में टांग करके जो बैग फीडिंग कराते हैं, उसमें हम लोग परसेंटेज देख के नहीं डालते हैं। मतलब कि जो Imc का Machli का बॉडी वेट का परसेंटेज है उस हिसाब से नहीं डालते हैं। डायरेक्ट जो है जितना भी परसेंट होता है, मतलब खाने का, जैसे राइस पॉलिश हो गया, चोकर हो गया, और ये अपना जो सरसों की खली होती है, ये सब मिलाने का परसेंटेज देखते हैं, लेकिन इसके बॉडी वेट का परसेंटेज नहीं देखा जाता। एक बार जब हम लोग उसमें फीडिंग करा देते हैं, मतलब भर देते हैं झोले, मतलब बोरे में, और उसको जब टांग देते हैं तो वो दो तीन दिन तक बड़े आराम से चलता है। फिर उसी बोरे को हम लोग जब ख़त्म हो जाता है तो फिर उसी को हम लोग रिफ़िल कर देते हैं, दोबारा उसको फीडिंग डाल के फिर से भर देते हैं और मछली अपना चाव से वो खाती रहती हैं। तो इस हिसाब से हम लोग इसको फीडिंग कराए हुए हैं, जो आप इसकी ग्रोथ देख पा रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी है हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और जो भाई लोग नए आए हों चैनल पे, प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और जैसा भी होता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।